हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा बंटू Cake बनने जा रहा है, एकदम छोटू सा। और इसके लिए मैं 50 ग्राम premix ली हूँ, लेकिन इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा ली थी, इसलिए मैं वो एक लेयर निकाल के रख दी हूँ। और ये जो नीचे वाला है ना, उसमें मैं दो लेयर करी हूँ, लेकिन नीचे वाला अच्छे से कटिंग नहीं हुआ। तो जब कभी आप शुरू शुरू में बनाएंगे ना Cake और कटिंग करेंगे तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है जैसा अब भी मेरे साथ हुआ, क्योंकि जब मैं शुरू में कट करती थी ना तो मेरा लेयर बराबर नहीं निकलता था, तो उसके लिए मैं धागे से कट करती थी। तो ऐसा आपके साथ भी अगर लेयर अच्छे से ना निकले तो आप धागे से कट करेंगे ना तो एकदम परफेक्ट कट होगा। उसके लिए क्या रहेगा, चारों साइड से पहले मार्किंग करना रहेगा छुरी से, उसके बाद धागा डालो और क्रॉस कर दो ना तो अच्छे से कट जाता है। लेकिन अगर आड़ा टेढ़ा भी कट गया तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे मैं Cake बना रही हूँ आप भी ऐसे बनाएंगे, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा। ये देखिए लेयर को ऐसे सेट करना है। और Whipping cream में मैं बहुत सारा गनाश डाली थी क्योंकि उनको काफ़ी चॉकलेटी चाहिए था और बोले थे चॉकलेट की गार्निशिंग भी अच्छे से करके देना। तो आगे आप देखेंगे इसमें मैं काफ़ी ज़्यादा चॉकलेट लगाई हूँ और कस्टमर को बहुत ज़्यादा पसंद आया था, क्योंकि ये आज का Cake नहीं है, ये दो दिन पहले मैं Cake बनाई थी। आप लोगों के साथ मैं आज शेयर कर रही हूँ। और कल मेरा एक बहुत बड़ा ऑर्डर आया है, इंशाल्लाह मैं कुछ अच्छा बनाने की कोशिश करूँगी। नॉर्मली टू टीयर का ही Cake है। और ये मेरा लेयरिंग करके हो गया है, आप लेयरिंग भी बोल सकते हैं, क्रम कोट करके भी हो सकता है, बोल सकते हैं। और ये इसकी फ़ाइनल आइसिंग होने जा रही है। और पाइपिंग बैग से ही मैं करती हूँ, मुझे ये स्टेप ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपको डायरेक्ट करना है तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन इससे क्या रहता है थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। और प्लेट नाइफ़ लेके ना पहले इसको अच्छे से स्मच कर दें। आप डायरेक्ट स्क्रेपर लेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन है ना इससे कर देंगे तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे आपकी मर्ज़ी, कोई दिक्कत नहीं है, आपको जो स्टेप अच्छा लगे करें, लेकिन यहाँ पर आप क्या करें कि फिनिशिंग अच्छी दें और अपने बोर्ड को भी अच्छे से क्लीन ही करके दें। क्या रहता है कि शुरू शुरू में जब बनाते हैं हम ना तो उतना ध्यान नहीं देते हैं इन बातों का और बोर्ड गंदा ही रह जाता है। गंदा नहीं रहता है मतलब हाथ लग लग के बार बार है ना तो वो अलग अच्छा नहीं दिखता है। तो आप है ना बोर्ड को भी ध्यान दें। पूरा Cake बनने के बाद अगर आप सोचेंगे कि बोर्ड क्लीन करूँगी तो उससे क्या होगा, थोड़ा हाथ लग जाएगा आपका Cake पे, तो Cake का लुक ख़राब हो जाएगा। फिर शुरू शुरू में आपको मैनेज करना भी नहीं आएगा। तो इसलिए आप है ना बोर्ड पहले क्लीन करें फाइनल आइसिंग के पहले, और आइसिंग करने के बाद भी करें। उसके बाद आप कोई डिज़ाइन बनाएं, अगर आपको जो भी अपने Cake पे डिज़ाइन बनाना है। और जब छोटा Cake रहे ना तो ज़्यादा डिज़ाइन का मत सोचें, इसे सिंपल सिंपल तरीके से सजाएँ। जब बड़ा Cake रहे ना तो आप ज़्यादा क्रिएटिविटी करें, उससे क्या रहेगा ना कि आपको छोटे Cake पे स्पेस कम रहेगा। आप ऐसे छोटे छोटे सिंपल से तरीके से बनाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर बड़ा Cake रहेगा तो आप बहुत सारे फ्लावर्स या जो भी डिज़ाइन आप चाहें वो कर सकते हैं। और ये मैं आपको इसके लिए दिखा रही हूँ तो कि मैं ऐसे ही तोड़ तोड़ के लगा रही हूँ इसमें, ऐसा नहीं कि वो सारा टूटा हुआ है। सिंपल सा मैंने ओ एच पी शीट पे चॉकलेट मेल्ट करके उसको फैला दी थी अच्छे से, और वो अच्छे से सेट हो गया था, फ्रिज में रखी थी। फिर उसके बाद तोड़ तोड़ के मैं यहाँ पर लगा रही हूँ।
और ऐसे ही मैं ना प्लाईवुड का भी आता है, वो उसको रोल करके करना रहता है, लेकिन मुझे वो नहीं बनाना था, वो थोड़ा हाइट में रहता तो ज़्यादा सुंदर लगता, लेकिन मुझे इसमें चॉकलेट लगाने के लिए ज़्यादा बोले थे, इसके लिए मैं साइड में बहुत सारे चॉकलेट लगाई हूँ। ऊपर है ना मैं टॉप पर फ्लावर्स वगैरह कुछ भी नहीं बनाई हूँ, क्योंकि मुझे लगा कि वो बना दूँगी तो अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि फ्लावर्स के लिए या तो फिर मैं अलग कलर का लूँ या फिर यही कलर का नॉर्मल एन वन से बनाऊँ या रोज़ बनाऊँ तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। फिर मैं है ना इसको सिंपल सा गनाश ली हूँ जो बीच के लेयरिंग में डाली हूँ और राउंड राउंड कर दी हूँ और बार बार नोक इसलिए साफ़ कर रही हूँ कि उसमें बीच में अटक रहा है, वो छान कर नहीं ली हूँ। और मेल्ट करे काफ़ी टाइम हो गया, वो जम गया था तो जगह जगह पे ऐसे आ रहा है। तो आप है ना छान कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, या अगर आप मोटा कट लगा लेंगे तो भी नहीं अटकेगा। लेकिन मेरा थोड़ा ही करना था, उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं था, इसलिए मैं बार बार उसको साफ़ कर रही हूँ नोक। और इसमें पता भी नहीं चलता है अगर आपका लेयरिंग टूट गया तो। लेकिन कोई ऐसी डिज़ाइन बनाना रहे जिसमें राउंड ही दिखे तो आप है ना उसको छान कर ही लें कि बार बार टूटेगा वो लाइन ना तो उतना अच्छा सुंदर लुक नहीं आता है। और सिंपल टूथपिक से मैं अंदर के साइड में खींच ली हूँ और ऊपर है ना थोड़ा सा स्प्रिंकल डाल दी हूँ। और ये मेरा सुंदर सा चॉकलेटी Cake अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। जब आप लोग कमेंट करते हो तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.